नमस्कार, मैं हूं आशीष कपूर। आइए नजर डालते हैं जम्मू कश्मीर की टॉप हेडलाइंस पर। कश्मीर घाटी में हालात सामान्य होने के साथ प्रशासन ने अब इंटरनेट सेवा बहाली की ओर एक कदम बढ़ा दिया है। पहले चरण में कंडीशनल ब्रॉडबैंड सेवाएं बहाल करने की तैयारी पूरी तरह से हो चुकी हैं। सरकारी और निजी संस्थानों के आवेदनों की पुलिस जांच के बाद ही कंडीशनल इंटरनेट सेवा उपलब्ध करवा दी जाएगी। इच्छुक संस्थानों को लिखकर देना होगा कि इंटरनेट के दुरुपयोग के लिए वह जिम्मेदार होंगे और सिर्फ एक ही I P address पर यह सुविधा मिलेगी। नए जम्मू कश्मीर में सरकार बैक टू विलेज जैसे महत्वपूर्ण प्रोग्राम के माध्यम से ग्रामीण परिवेश में प्रशासनिक तंत्र की विश्वास बहाली के प्रयास में जुटी है, मगर कई अधिकारी अपने पुराने रवैये से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। सरकार ने इस महत्वाकांक्षी योजना में रोड़ा बन रहे ऐसे ही बारह वरिष्ठ अधिकारियों के खिलाफ जम्मू संभाग के राजौरी जिले के आयुक्त ने कड़ी कार्रवाई करते हुए उनका वेतन रोक दिया है। इसके साथ ही तीन दिन के भीतर यानी बुधवार तक कारण बताओ नोटिस भी जारी कर दिया है। इसके साथ साथ संबंधित विभाग के सचिवों को भी इस संबंध में सूचित कर दिया गया है ताकि लापरवाही कर रहे अधिकारियों के खिलाफ अनुशासनात्मक और कठोर कार्रवाई की जा सके। सियाचिन ग्लेशियर में सोमवार को आए हिमस्खलन की चपेट में आकर चार जवान शहीद हो गए, जबकि दो पोर्टर्स की भी मौत हो गई। दो अन्य जवानों की हालात अब भी गंभीर बनी हुई है और इन सभी को चिकित्सा निगरानी में रखा गया है। सियाचिन ग्लेशियर दुनिया का सबसे ऊंचा युद्ध क्षेत्र है। सियाचिन में हिमस्खलन या प्रतिकूल मौसम की वजह से हर महीने औसतन दो जवानों की मौत हो जाती है। उन्नीस सौ चौरासी से लेकर अब तक तकरीबन नौ सौ से अधिक जवान शहीद हो चुके हैं। पुलवामा जिले में आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद के चार मददगारों को पुलिस ने सोमवार को गिरफ्तार कर इलाके में विस्फोट करने वाले मॉड्यूल का भांडाफोड़ किया है। पकड़े गए चारों मददगार जुलाई में अरिहाल इलाके में हुए I E D विस्फोट में शामिल थे। पुलिस ने बताया कि अरिहाल विस्फोट की जांच के दौरान पता चला कि शारिक अहमद नामक व्यक्ति एक विदेशी आतंकी के लगातार संपर्क में था। शारिक ने आतंकियों के तीन अन्य मददगारों आकिब अहमद, आदिल अहमद और मीर तथा ओवैस अहमद के साथ मिलकर इलाके में हमले की साजिश भी रची थी। आतंकियों ने एक बार फिर जम्मू कश्मीर को दहलाने की नापाक कोशिश की। आर्मी की रोड ओपनिंग पार्टी ने राजौरी में मंगलवार को आई ई डी बरामद की। सेना का बम निरोधक दस्ता मौके पर पहुंच गया। राजौरी पुंछ हाईवे पर दो घंटे से यातायात भी रुकी रही। इसके बाद से हाईवे पर सतर्कता बढ़ा दी गई है और प्रमुख स्थानों और सुरक्षा प्रतिष्ठानों की सुरक्षा बढ़ा दी गई। जगह जगह नाके लगाकर चेकिंग की जा रही है। जानकारी के मुताबिक तलाशी अभियान के दौरान सात आई ई डी, एक वायरलेस सेट और एक आतंकी ठिकाना ध्वस्त किया गया।
सुरक्षा बल जहां देश की रक्षा में दिन रात सीमाओं पर डटे रहते हैं, वहीं हमारे देश के वीर सपूत आम जनता की भलाई के लिए बढ़ चढ़ कर आगे भी आते हैं। इसका सबसे बड़ा उदाहरण सद्भावना प्रोजेक्ट है। वहीं हमारे सुरक्षा बल स्कूल को प्रोत्साहन देने के लिए युवा वर्ग के लड़के लड़कियों को खेलों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। इसी का एक उदाहरण जम्मू के जिला पुंछ में देखने को मिला, जहां तिरानवे ब्रिगेड की तरफ से वॉलीबॉल टूर्नामेंट का आयोजन किया गया।
जो आर्मी की तरफ से जो यहाँ प्रोग्राम रखा गया है वॉलीबॉल टूर्नामेंट का, ये आज जो वॉलीबॉल का बॉयज़ सेक्शन में फाइनल मैच खेला जा रहा है। ये ये जो कंपटीशन है ग्यारह नवंबर को स्पोर्ट्स स्टेडियम पुंछ में शुरू हुआ था। इसमें डिस्ट्रिक्ट की बारह पंद्रह टीमें बॉयज़ सेक्शन में थी और पांच टीमें गर्ल्स सेक्शन में थी। तो इस कंपटीशन का मैं एज चेयरमैन ऑर्गेनाइजिंग कमेटी था। मिस्टर नीरज शर्मा जो क्वालिफाइड वॉलीबॉल कोच हैं वो इसके ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी थे।
जम्मू संभाग के जिला पुंछ में श्री गुरु नानक देव जी के पाँच सौ पचासवें प्रकाश पर्व के अवसर पर एक झांकी का आयोजन किया गया। झांकी में हजारों की तादाद में लोगों ने शमूलियत की। ये गुरुद्वारा सिंह साहब से शुरू होकर स्पोर्ट्स स्टेडियम में खत्म हुई। इस झांकी में हर धर्म के लोगों ने हिस्सा लिया और गुरु नानक देव जी के उपदेशों का स्मरण कर शांति की प्रार्थना की। पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय श्रीमती इंदिरा गांधी को कांग्रेस के नेताओं व कार्यकर्ताओं ने उनके एक सौ दोवें जन्मदिवस पर श्रद्धांजलि दी। ये कार्यक्रम प्रदेश कांग्रेस कमेटी मुख्यालय में आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में नेताओं के साथ प्रदेश अध्यक्ष जी ए मीर भी मौजूद रहे। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटाए जाने के बाद वहां पत्थर फेंकने या दूसरे तरीकों से कानून व्यवस्था बिगाड़ने वाले लोगों के हाथ अब कांपने लगे हैं। वहां सुरक्षा बलों ने ऐसा शिकंजा कसा है कि पाँच अगस्त से लेकर पंद्रह नवंबर तक सात सौ पैंसठ लोग गिरफ्तार हो चुके हैं। पथराव करने और कानून व्यवस्था तोड़ने के आरोप में एक सौ नब्बे केस दर्ज किए गए हैं। खास बात यह है कि अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटने से पहले यानी एक जनवरी से चार अगस्त तक पत्थरबाजी की और कानून व्यवस्था भंग करने के चलते तीन सौ इकसठ केस दर्ज किए गए थे। इसके अलावा एन आई ए ने भी जम्मू कश्मीर में आतंकियों को आर्थिक मदद पहुंचाने के अठारह मामला दर्ज किए हैं। इनमें कई आरोपियों की गिरफ्तारी भी हो चुकी है।